नमस्कार दोस्तों, namaste english में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग जानेंगे daily life वाक्य और आज का हमारा टॉपिक है मॉनसून यानी Rainy Season से related sentences। दोस्तों ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होता कि मॉनसून को हिंदी में क्या कहा जाता है। मॉनसून का मतलब होता है, अ, वर्षा ऋतु। इसको इंग्लिश में हम Rainy Season भी कहते हैं। रेनी यानी बारिश का मौसम, रेन यानी होगा बारिश और Rainy Season यानी बारिश का मौसम यानी वर्षा ऋतु। दोस्तों Rainy Season में कई सारे सेंटेंस हैं जो हम आमतौर पर बोलते हैं। जैसे अगर आपको किसी से पूछना हो आज मौसम कैसा है तो इसकी इंग्लिश क्या होगी, या अगर आपको कहना हो आज बारिश होने की संभावना है तो इसको कैसे कहेंगे, या अगर आपको कहना हो बस थोड़ी बूंदा बांदी हो रही है, बाहर बस थोड़ी बूंदा बांदी हो रही है, तो आप इसको कैसे कहेंगे, या अगर आपको कहना हो क्या बाहर बारिश हो रही है तो इसे आप इंग्लिश में कैसे कहेंगे। तो दोस्तों आज यही हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए सीखते हैं आज का लेसन। अगर आपको कहना हो आज मौसम कैसा है तो इसकी इंग्लिश होगी आज मौसम कैसा है तो उसकी इंग्लिश होगी how is the weather weather today. How is the weather today, how is the weather today. Okay, how का मतलब होता है कैसा, इज का मतलब होता है है, द वेदर यानी मौसम, आज का मीनिंग होता है टुडे। तो अगर हमने कहा आज मौसम कैसा है तो कैसा है कि इंग्लिश होती है हाउ इज द वेदर यानी मौसम, टुडे का मीनिंग होगा आज। तो अगर हमने कहा आज मौसम कैसा है तो उसकी इंग्लिश होगी how is the weather today. I hope you learn it. Okay, अब चलते हैं नेक्स्ट। अगर हमने कहा आज बारिश होने की संभावना है, अगर आपने कहा आज बारिश होने की संभावना है तो इसको हम बनाएंगे, आज की इंग्लिश होती है टुडे। टुडे हम लोग लास्ट में यूज कर सकते हैं। आज बारिश होने की संभावना है तो इसकी इंग्लिश होती है it may rain today. It may rain today. It का मतलब होता है ओके, यह मे का मतलब होता है मे हमेशा संभावना दर्शाने के लिए यूज करते हैं। जैसे मैं शायद बाजार जाऊंगा तो ऐसे में हम कहेंगे I may go to market. ऐसे ही आज शायद बारिश होगी तो ऐसे में हम कहते हैं it may rain today. तो संभावना की इंग्लिश होती है मे। रेन का मतलब होगा बारिश और टुडे का मीनिंग है आज। तो अगर हमने कहा आज बारिश होने की संभावना है तो उसकी इंग्लिश होगी इट मे रेन टुडे। इसी सेंटेंस को आप इस तरह से भी बोल सकते हो, it is likely, it is likely to rain today. तो या तो हम कह सकते हैं इट मे रेन टुडे या आप कह सकते हैं it is likely to rain today. तो दोनों का मतलब है आज बारिश होने की संभावना है। ओके, या अगर आपको कहना हो बस थोड़ी बूंदाबांदी हो रही है, अगर आपने कहा बाहर अरे बस थोड़ी बूंदाबांदी हो रही है, तो ऐसे में हम कहते हैं it is just drizzling, it is just drizzling, it is just drizzling. Drizzling का मतलब होता है बूंदाबांदी, बस यानी थोड़ी, बस थोड़ी बूंदाबांदी हो रही है, थोड़ा उसकी इंग्लिश होगी जस्ट। बस थोड़ी बूंदाबांदी हो रही है तो ऐसे में हम कहेंगे it is just drizzling today. अगर कहना है बाहर थोड़ी बूंदाबांदी हो रही है तो ऐसे में हम कहेंगे it is just drizzling outside, या आज थोड़ी बूंदाबांदी हो रही है, it is just drizzling today. I hope you learn it. Okay, अगर आपको कहना हो क्या बाहर बारिश हो रही है, क्या बाहर बारिश हो रही है, अगर आपको सवाल करना हो तो जब भी सवाल करना हो तो ऐसे में इज पहले आता है। तो अगर हमने कहा क्या बाहर, क्या बारिश हो रही है, तो ऐसे में हम कहेंगे इट इज इट, बारिश को कहते हैं रेन, और यहाँ बरसने की इंग्लिश भी रेन होती है तो इसलिए इसमें आईएनजी जोड़ देंगे। क्या बा-, बारिश हो रही है, तो उसकी इंग्लिश होती है इज इट रेनिंग। अगर आपने कहा बाहर बारिश हो रही है तो आंसर होगा it is raining. I hope आपको ये समझ आया हो, आई होप आपको ये लेसन अच्छा लगा हो। अगर ये अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, टिल देन टेक केयर।